हाय एवरीवन, मैं हूं आरती और आज इस video में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी Sanger sequencing method, जो कि DNA sequencing का एक टाइप होता है। तो DNA में न्यूक्लियोटाइड्स के अरेंजमेंट को जानने के लिए कि किस सीक्वेंस में न्यूक्लियोटाइड्स अरेंज हैं, न्यूक्लियोटाइड्स मतलब adenine, thymine, cytosine and guanine, ये किस तरह से किसी स्पेसिफिक DNA सेगमेंट में अरेंज हैं, ये जानने के लिए हम DNA sequencing method परफॉर्म करते हैं। DNA sequencing डिफरेंट तरीके से परफॉर्म की जाती है, जैसे Sanger sequencing method, जिसे हम chain termination method भी बोलते हैं, केमिकल डिग्रेडेशन मेथड जिसे हम मैक्सम गिलबर्ट सीक्वेंसिंग भी बोलते हैं, पायरो सीक्वेंसिंग या फिर next generation sequencing. Next generation sequencing भी हम डिफरेंट टाइप से परफॉर्म करते हैं। तो ये सारे सीक्वेंसिंग मेथड किस तरह से परफॉर्म की जाते हैं वन बाय वन करके हम अपनी अपकमिंग वीडियोस में कवर करेंगे, लेकिन आज हमारा फोकस रहेगा Sanger sequencing method पर और इसे chain termination sequencing क्यों कहा जाता है वो अभी आप अंडरस्टैंड करेंगे। तो सपोज आप DNA के किसी स्पेसिफिक फ्रेगमेंट में इंटरेस्टेड हैं, आप जानना चाहते हैं कि इस फ्रेगमेंट में न्यूक्लियोटाइड किस तरह से अरेंज है, तो आप सबसे पहले उस DNA के फ्रेगमेंट को आइसोलेट करते हैं। आइसोलेट इसलिए, अगर या तो वो बहुत बड़े DNA का पार्ट है तो आप फोकस सिर्फ एक सेगमेंट पर करना चाहते हैं तो हमें उसे आइसोलेट करना जरूरी है। तो सबसे पहला स्टेप हुआ हमने DNA को आइसोलेट किया। अगर बहुत लेंदी DNA तो हम उसको फ्रेगमेंट्स में कन्वर्ट कर लेते हैं और इनमें से जिस स्पेसिफिक फ्रेगमेंट में हम इंटरेस्टेड हैं उस स्पेसिफिक फ्रेगमेंट को हम आइसोलेट कर लेते हैं। अब सपोज यहाँ पर ये डबल स्ट्रैंडेड DNA है, तो नेक्स्ट स्टेप हमारा होता है आफ्टर आइसोलेशन इस डबल स्ट्रैंडेड DNA को single stranded DNA में कन्वर्ट करना। मीन्स अगर कोई DNA का फ्रेगमेंट हमारे पास डबल स्ट्रैंडेड है तो जब हम इस डबल स्ट्रैंडेड DNA को डीनेचर कर देते हैं तो हमारे पास दो स्ट्रैंड्स होते हैं, single strand, single strand. अब इन दोनों स्ट्रैंड्स में से किसी एक स्ट्रैंड को हम एज अ टेम्पलेट यूज करते हैं, अपने एक्सपेरिमेंट में यूज करते हैं। जिस भी जिस भी स्ट्रैंड को हम अपने एक्सपेरिमेंट में यूज करेंगे उस स्ट्रैंड को हम टेम्पलेट स्ट्रैंड बोलते हैं। अब सपोज यहाँ से हमने एक स्ट्रैंड चूज कर लिया जिसे हम अपने फर्दर एक्सपेरिमेंट में यूज करने वाले हैं। Then इसको चूज करने के बाद हम चार ट्यूब्स लेते हैं और इन चारों ट्यूब्स को हम लेबल कर लेते हैं। अलग-अलग लेबलिंग की जाती है, जैसे कि ट्यूब वन को हम लेबल कर लेंगे यहाँ ddATP से, ट्यूब टू को हम लेबल कर लेंगे ddGTP, tube three ddCTP, tube four ddTTP से। और इन चारों ट्यूब्स में हम ये जो हमने स्ट्रैंड चूज किया है जिसे हम टेम्पलेट स्ट्रैंड बोल रहे हैं, इस टेम्पलेट स्ट्रैंड को इक्वल अमाउंट में डिस्ट्रीब्यूट कर लेते हैं। मतलब इन चारों ट्यूब्स में हम अपने इस single stranded DNA को ऐड कर लेते हैं। DNA ऐड करने के अलावा इन चारों ही ट्यूब्स में हम DNA polymerase एंजाइम भी ऐड करते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ एक साथ मेंशन किए गए हैं ये, यानी ये तीनों इंग्रेडिएंट इन चारों ट्यूब्स में ऐड किए गए हैं।
DNA polymerase enzyme के अलावा इनमें dNTP है। dNTP मतलब normal adenine, thymine, cytosine and guanine. और टेम्पलेट स्पेसिफिक हम primer ऐड करते हैं चारों ट्यूब्स में। अब आपके माइंड में ये ख्याल आ सकता है कि हमें इस टेम्पलेट की सीक्वेंस तो नहीं मालूम है, सीक्वेंस इसकी not known है, तो primer हम कैसे ऐड करें? Primer क्या होते हैं? शॉर्ट oligonucleotide sequence होती हैं जो हमारे स्ट्रैंड के कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस शो करते हैं। तो जब हमें स्ट्रैंड की सीक्वेंस ही मालूम नहीं है तो primer कैसे ऐड करें, किस बेसिस पर हम ऐड करते हैं? तो यहाँ अगर आप इस कॉन्सेप्ट को समझ सकते हैं तो आ, बेटर रहेगा कि हम जिस भी स्ट्रैंड को सीक्वेंस करना चाहते हैं उस स्ट्रैंड को पहले हम क्लोन कर लेते हैं। क्लोन करते हैं, क्लोन करने के लिए हम एक वेक्टर चूज करते हैं। जैसे हम जीन क्लोनिंग करते हैं सेम उसी तरह से हम इस फ्रेगमेंट को भी किसी वेक्टर के साथ लाइगेट कर लेते हैं। वेक्टर की सीक्वेंस हमें नोन होती है, तो अगर हमें वेक्टर की सीक्वेंस नोन है, जो टर्मिनल जहां पर हमने अपना जी, जीनोम ऐड किया है वहां की सीक्वेंस हमें नोन है, तो उस सीक्वेंस के स्पेसिफिक, इस वेक्टर की सीक्वेंस के स्पेसिफिक हम primer यूज़ करते हैं। तो सीक्वेंस जो है कि primer किसके स्पेसिफिक हमने यूज़ किया, वेक्टर के स्पेसिफिक हमने primer यूज़ किया। तो इन चारों ट्यूब्स में अभी हमारा क्या है, हमारा टेम्पलेट स्ट्रैंड है, हमारा DNA polymerase enzyme है, नॉर्मल dNTPs है, चारों dNTPs and radiolabelled primer है। और उसके अलावा अगर कोफैक्टर रिक्वायर्ड है, जैसे DNA polymerase enzyme के लिए Mg+2 चाहिए होता है और एक ऑप्टिमम पीएच रखी जाती है। इस तरह से हम इन चारों ट्यूब्स में ये कॉमन इंग्रेडिएंट्स ऐड कर लेते हैं। एक इंग्रेडिएंट ऐसा होता है जो इन चारों ट्यूब्स में अलग-अलग होता है, जैसे कि इस वाली ट्यूब में हमने ddATP ऐड किया जो कि बाकी ट्यूब्स में नहीं ऐड किया। इस वाली ट्यूब में हमने G, ddGTP ऐड किया, इसमें ddCTP और इसमें ddTTP अलग से ऐड किया। It means अगर मैं इस ट्यूब के सारे इंग्रेडिएंट्स की बात करूं तो template strand, polymerase enzyme, normal dNTPs, primer, cofactor and ddATP। इस ट्यूब के इंग्रेडिएंट्स की अगर हम बात करें, template, DNA polymerase enzyme, normal dNTPs, radiolabelled primer and ddGTP। I hope आप अब इस पॉइंट को समझ गए होंगे। तो इस तरह से ये जो D D A T P, G T P, C T P या T T P, ये चारों ट्यूब्स में अलग-अलग होते हैं। अब ये D A T P या D D G T P क्या होता है? तो जैसे आ, हमारा जो DNA sequence है, ये जो DNA sequence है, ये जो न्यूक्लियोटाइड्स हैं, इस न्यूक्लियोटाइड के बाद ये न्यू न्यूक्लियोटाइड ऐड हुआ, then उसके बाद न्यू न्यूक्लियोटाइड आकर अटैच हुआ। तो ये जो न्यूक्लियोटाइड्स का इलोंगेशन होता है, अगर आप इसको मॉलिकुलर लेवल पर अंडरस्टैंड करते हैं तो ये यहाँ पर मॉलिकुलर लेवल पर DNA का स्ट्रक्चर गिवन है। इसमें आप देखिए ये हमारा एक न्यूक्लियोटाइड है, ये अगर आप देख सकते हैं तो dNTP जिसे हम बोलते हैं, dNTP का मतलब है एन मतलब एन कैन बी एनीथिंग, जैसे यहाँ पर हमारा एन है एडिनिन, ठीक है, यहाँ हमारा एन है cytosine, N means nitrogenous base, T मतलब ट्राई, एन मतलब नाइट्रोजनस बेस, टी मतलब ट्राई एंड पी मतलब फॉस्फेट। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि तीन फॉस्फेट ग्रुप होते हैं, ठीक है, शुगर होती है, ये शुगर है यहाँ पर और ये हमारा बेस होता है, इसे हम बोलते हैं dNTP। dNTP, deoxy, D का मतलब है डीऑक्सी, ठीक है। तो डीऑक्सी क्यों बोला जाता है इसको? क्योंकि अगर आप यहाँ शुगर पर फोकस कर पा रहे हैं तो ये है शुगर, तो शुगर को आप देखिए जो ब्लू कलर से डिनोट है, शुगर का ये फर्स्ट कार्बन है, यहाँ पर ये सेकंड कार्बन, ये थर्ड कार्बन होता है, ये फोर्थ कार्बन और शुगर का ये फिफ्थ कार्बन होता है। तो अगर आप इसके सेकंड कार्बन पर देखें तो सेकंड कार्बन पर एक एच ग्रुप अटैच है और इस शुगर के जो थर्ड कार्बन होती है यहाँ पर, इस थर्ड कार्बन पर यहाँ OH ग्रुप अटैच होता है। तो ये जो थर्ड कार्बन पर OH ग्रुप है और सेकंड कार्बन पर H नहीं है, मतलब सेकंड कार्बन पर H है, सेकंड कार्बन पर OH नहीं है, यानी O नहीं है, H तो है, O नहीं है। तो इसीलिए D, D मतलब एब्सेंट, ऑक्सी मतलब ऑक्सीजन, ठीक है। तो यहाँ पर D मतलब एब्सेंट, ठीक है, और ऑक्सीजन कहाँ, सेकंड प्राइम कार्बन पर, तो इसलिए इसको नाम दिया गया डीऑक्सी। डीऑक्सीराइबोज शुगर DNA में पाई जाती है, तो क्योंकि इसकी सेकंड प्राइम कार्बन पर ऑक्सीजन ग्रुप नहीं है, बल्कि थर्ड प्राइम कार्बन, ये जो यहाँ का कार्बन है इसको थर्ड प्राइम कार्बन बोलते हैं, यहाँ पर OH ग्रुप होता है। और आप देखो कि थ्री प्राइम के OH ग्रुप के साथ ही नया न्यूक्लियोटाइड आकर, नए न्यूक्लियोटाइड का फॉस्फेट ग्रुप आकर अटैच हो रहा है। देखो यहाँ पर भी थ्री प्राइम कार्बन का OH, यहाँ थ्री प्राइम कार्बन का OH, तो यानी थ्री प्राइम कार्बन, जो थ्री प्राइम कार्बन पर OH ग्रुप है वो चेन इलोंगेशन के लिए इंपॉर्टेंट है। तो ये तो बात की हमने DNA के मॉलिक्यूलर लेवल पर। तो यानी DNA में जो नॉर्मल dNTPs होते हैं उसमें थ्री प्राइम पर OH ग्रुप पाया जाता है, ठीक है। और इनको डीऑक्सी इसलिए बोला जाता है क्योंकि इनके सेकंड कार्बन का जो सेकंड प्राइम कार्बन है वहाँ पर ऑक्सीजन नहीं पाया जाता है। और अब बात करते हैं हम D D, D D N T P की। D D N T P, D D मतलब डाई डी ऑक्सी, ठीक है। डाई डीऑक्सी मतलब अब यहाँ पहले टू प्राइम पर ऑक्सीजन नहीं था, पर अब थ्री प्राइम पर भी ऑक्सीजन नहीं है, तो डाई मतलब दो, टू, ठीक है। डीऑक्सी मतलब अब दो जगह से ऑक्सीजन एब्सेंट है, सेकंड प्राइम पर भी ऑक्सीजन नहीं है, थर्ड प्राइम पर भी ऑक्सीजन अब नहीं है, तो ये डाई डी ऑक्सी हो गया। तो अगर थर्ड प्राइम पर यहाँ ऑक्सीजन नहीं होगी तो चेन का इलोंगेशन ही नहीं हो पाएगा, चेन का इलोंगेशन ही नहीं होगा तो चेन टर्मिनेट हो जाएगी। अगर ये वाला न्यूक्लियोटाइड हमने ऐड कर दिया किसी चेन में तो वहाँ पर DNA polymerase enzyme क्योंकि यहाँ थ्री पर ओ एच ग्रुप है ही नहीं, तो चेन को आगे बढ़ा ही नहीं पाएगा। तो अब अंडरस्टैंड करते हैं ये कॉन्सेप्ट किस तरह से Sanger sequencing में एप्लीकेबल है। तो अभी हम देखते हैं कि मॉलिक्यूलर लेवल पर ट्यूब में क्या रिएक्शन चल रही है। जैसे एग्जांपल इस ट्यूब का ले लेते हैं कि ये D D T T P label जो ट्यूब है इसमें क्या हो रहा है। तो अभी आपने देखा कि ये हमारे टेम्पलेट स्ट्रैंड की सीक्वेंस थी, तो ये हमारा यहाँ पर टेम्पलेट स्ट्रैंड है, ठीक है। बाकी नॉर्मल इंग्रेडिएंट्स आपको मालूम है इस ट्यूब में क्या क्या है। तो आप सपोज कीजिए कि इस टेम्पलेट के स्पेसिफिक यहाँ primer आकर अटैच हुआ, ठीक है, and then DNA polymerase enzyme इस टेम्पलेट को इलोंगेट करने लगता है, इस primer को इलोंगेट करने लगता है। तो यहाँ जब सीक्वेंस का रिएक्शन इलोंगेट होगा, प्रोसेस रन हो रही होगी, तो ग्वानिन का कॉम्प्लीमेंट्री क्या सीक्वेंस होगी? ग्वानिन की कॉम्प्लीमेंट्री जो नया स्ट्रैंड बन रहा है वो ग्वानिन का कॉम्प्लीमेंट्री साइटोसिन अटैच करेगा, साइटोसिन का कॉम्प्लीमेंट्री ग्वानिन अटैच करेगा। नॉर्मल dNTPs हैं ट्यूब में तो वो सारे अटैच होते रहेंगे। एडेनिन की जब बात आएगी तो यहाँ पर दो चॉइस है सेल के पास, एक तो नॉर्मल टीटीपी प्रेजेंट है सेल के पास, एक डाई डीऑक्सी टीटीपी प्रेजेंट है सेल के पास, क्योंकि देखो हमने लेबल किया हुआ है डाई डीऑक्सी टीटीपी से। तो ये जो डाई डीऑक्सी टीटीपी है अगर ये ऐड हो गया तो हमारी चेन वहीं की वहीं टर्मिनेट हो जाएगी, और अगर ये ऐड हो गया तो यानी चेन हमारी इलोंगेट होती रहेगी, ठीक है। तो सपोज मान लेते हैं अब की बार ये जो ए है इस ए के कॉम्प्लीमेंट्री हमारा डाई डीऑक्सी वाला ये ऐड हो गया, तो इसके थ्री प्राइम पर ओ एच ग्रुप नहीं है, थ्री प्राइम ओ एच ग्रुप नहीं है, तो चेन इलोंगेट ही नहीं हो पाएगी, हमारी चेन टर्मिनेट हो जाएगी। तो हमें ये एक फ्रेगमेंट मिल गया, छोटा सा फ्रेगमेंट मिला हमें। दूसरा देख लेते हैं कि ग्वानिन का कॉम्प्लीमेंट्री साइटोसिन, साइटोसिन का ग्वानिन, एडेनिन का थाइमिन। तो हो सकता है इस बार पॉसिबिलिटी है क्योंकि ट्यूब में नॉर्मल टीटीपी भी है, तो नॉर्मल टीटीपी आकर अटैच हो गया, ग्वानिन का एडेनिन, साइटोसिन का ग्वानिन, इस तरह से करते करते ये जो लास्ट ए है सपोज यहाँ पर आकर ये नॉर ये D D T T P attach हुआ, ठीक है। ये भी जरूरी नहीं कि यहाँ पर D D T T P ही अटैच होगा क्योंकि लास्ट है, ऐसा नहीं है, नॉर्मल टी भी अटैच हो सकता है, कैसा भी टी अटैच हो सकता है। तो सपोज इस बार यहाँ ये D D T T P attach हुआ तो एक ये दूसरा फ्रेगमेंट मिल गया। इस तरह से हमें अलग-अलग तरह के फ्रेगमेंट्स मिलते रहते हैं। अब जैसे एग्जाम्पल के तौर एक और देख लेते हैं, D D A T P tube का क्या चल रहा होता है। तो D D A T P tube में अगर आप देखेंगे तो ये हमारे टेम्पलेट स्ट्रैंड की सीक्वेंस है और primer से की हेल्प से थ्री प्राइम ओ एच मिलता है DNA polymerase enzyme को, जिसकी वजह से इलोंगेशन स्टार्ट होता है। तो ग्वानिन का कॉम्प्लीमेंट्री साइटोसिन, साइटोसिन का कॉम्प्लीमेंट्री ग्वानिन, एडेनिन का कॉम्प्लीमेंट्री थायमीन एंड थायमीन का कॉम्प्लीमेंट्री क्या क्या पॉसिबिलिटी है? दो पॉसिबिलिटी है कि नॉर्मल एटीपी भी ऐड हो सकता है और ddATP भी ऐड हो सकता है, दोनों पॉसिबिलिटी हैं, ठीक है। तो हो सकता है हमें पूरा का पूरा एक फ्रेगमेंट मिले, पूरा का पूरा एक फ्रेगमेंट मिले, या फिर हो सकता है ये एक हमें इस तरह का एक शॉर्ट फ्रेगमेंट मिले। तो इस तरह से ये आप देख सकते हैं, आप खुद से ड्रॉ कीजिए जीटीपी का और ddCTP का, आप देखेंगे कि आपको ये अलग-अलग तरह के पॉसिबल फ्रेगमेंट्स मिलेंगे। पॉसिबल फ्रेगमेंट्स इसलिए अलग-अलग मिल रहे हैं क्योंकि ट्यूब में हमारे पास नॉर्मल न्यूक्लियोटाइड भी है जो चेन इलोंगेट करेगा और डी, डी dideoxynucleotide भी है जो चेन टर्मिनेट कर सकता है। तो कौन सा न्यूक्लियोटाइड कब इनकॉर्पोरेट हो रहा है नई बनने वाले डीएनए में, उसके बेसिस पर ये चेन टर्मिनेट हो जा रही है और हमें ये अलग-अलग फ्रेगमेंट्स मिल रहे हैं। देन उसके बाद हम इन सारे ट्यूब्स को, जैसे हमारी ट्यूब की लेबलिंग अगर आप देखें तो ए जी सी टी, ठीक है, इन चार सारे ट्यूब्स को हम एग्रोस जेल पर रन करते हैं। ए जी सी टी चारों ट्यूब्स का मटेरियल ट्यूब वन का इस वेल में लोड किया, ट्यूब टू का इस वेल में, थ्री का इस वेल में, फोर का इस वेल में। तो हमने ये चारों ट्यूब्स का सैंपल को अलग-अलग लोड कर लिया। लोड करने के बाद जो ये एग्रोस जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस है, जो सबसे छोटा स्ट्रैंड होगा डीएनए का वो सबसे फास्ट मूव करेगा और जो सबसे बड़ा स्ट्रैंड होगा, क्योंकि यहाँ पर आप देखिए कि हमें अलग-अलग लेंथ के फ्रेगमेंट मिल रहे हैं, ठीक है, तो सबसे छोटे जैसे ये है तो ये सबसे आगे निकल जाएगा और सबसे लेंदी फ्रेगमेंट जैसे ये है ये बहुत स्लो मूव करेगा। तो इस तरह से हर एक फ्रेगमेंट उसका कितना साइज है उसके बेसिस पर एग्रोस जेल में रन करता, करता है। रन जब ये एग्रोस जेल में रन करता है, हम जेल को कैसे इंटरप्रेट करते हैं, तो हम रीड करना शुरू करते हैं बॉटम साइड से। तो बॉटम साइड में जो सबसे नीचे है, देखिए सीटीपी का बैंड सबसे नीचे है, तो यानी ये होगा हमारा सी। देन इसके ऊपर वाला बैंड है हमारा जीटीपी, तो यानी यहाँ पर अब आएगा हमारा जी। देन जो जैसे जैसे हम ऊपर की तरफ बढ़ते जाएंगे, नेक्स्ट है हमारा टीटीपी वाली ट्यूब से बैंड, तो ये टी। तो जैसे जैसे हम ऊपर की तरफ बढ़ते जाएंगे हम अपने न्यूक्लियोटाइड्स को अरेंज करते जाएंगे। और ये जो न्यूक्लियोटाइड्स की सीक्वेंस होती है, ये यहाँ पर गलती से मेंशन कर दिया गया है, ये हमारा फाइव प्राइम एंड होता है, five prime to three prime end ये हमारी सीक्वेंस होती है। तो यहाँ से हमें ये सीक्वेंस पता चल गई, ठीक है, five prime to three prime sequence हमारे डीएनए की ये थी, C G T A C G C T. तो यानी इस सीक्वेंस से ऑटोमेटिकली हमने जो टेम्पलेट यूज़ किया उसकी सीक्वेंस हमें पता चल जाएगी, क्योंकि ऑब्वियसली दोनों कॉम्प्लीमेंट्री होंगे। तो क्या हो सकती है इसकी, साइटोसिन का ग्वानिन, ग्वानिन का साइटोसिन, थायमीन का एडेनिन, थायमीन साइटोसिन का ग्वानिन, साइटोसिन, ग्वानिन, एडेनिन। तो ये हमारी जो हमने टेम्पलेट चूज किया था उसकी सीक्वेंस ये रही होगी, ठीक है। और ये हमें दूसरे स्ट्रैंड की सीक्वेंस यहाँ से पता चली जेल से, ठीक है। तो अब आप देखिए मिलाकर G C A T G C G A, G C A T G C G A पता चल गई हमें अपने टेम्पलेट, जो कि शुरू में हमें ये भी नहीं पता थी। तो हमें क्या हुआ, जेल से मिली हमें जो टेम्पलेट का अपोजिट स्ट्रैंड था, दूसरा वाला था, उसकी डिटेल मिली हमें जेल से। और जब हमें एक स्ट्रैंड की सीक्वेंस पता चल गई, इस स्ट्रैंड के कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड जो कि हम एज अ टेम्पलेट यूज करते हुए आ रहे थे पूरे एक्सपेरिमेंट में, उसकी सीक्वेंस भी हमें यहाँ से ऑटोमेटिकली पता चल जाती है। आई होप ये कॉन्सेप्ट आपको क्लियर रहा होगा। अगर आपको इस video से रिलेटेड हैंड रिटन नोट्स चाहिए तो आप मुझे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक इस video के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और अगर आप मुझे लाइव क्लासेस के लिए ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप मुझे अनअकैडमी पर फॉलो कर सकते हैं। अनअकैडमी का लिंक भी इस video के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। Thank you so much.